नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। सुबह चाय की जगह ये पी लो, आपके शरीर की 300 बीमारियां होंगी दूर। वात, पित्त और कफ से जुड़ा दोष दूर हो जाएगा। और दोस्तों, हमारे शरीर में जो भी बीमारी होती है उन सब का जो मुख्य कारण होता है वात, पित्त और कफ होता है। और यदि आपका वात, पित्त और कफ बैलेंस में बना रहेगा तो दोस्तों आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बना रहेगा। दोस्तों, इस नुस्खे को लेने के तीसरे दिन से ही आपको इसका असर दिखाई देगा। यानी 3 दिन आपने नुस्खा लिया और 3 दिन के बाद से ही इस नुस्खे का आपको असर दिखना अपने शरीर में शुरू हो जाएगा। आपके शरीर का खून पतला होगा और ये खून को साफ करने का काम भी करेगी। और यदि आपके शरीर का खून पतला होगा और खून साफ होगा तो इससे आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आएगा, आपका चेहरा भी खिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों, हमारे चेहरे पर जो कील मुहासे फुंसियां होती हैं, इन सब का जो मुख्य कारण होता है वो होता है खून की एसिडिटी। और ये नुस्खा खून की गंदगी को साफ करेगा, जिससे कि आपके चेहरे पर नया ग्लो आएगा। यदि आपको डाइबिटीज की समस्या है तो ये शुगर की बीमारी को कंट्रोल करने में आपकी मदद करेगा। लेकिन आपने इस नुस्खे के साथ में जो आप दवा ले रहे हैं उसको आपने शुरू रखना है और धीरे धीरे उसको घटाते जाना है। इस नुस्खे को लेने से आप डाइबिटीज की बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन हैं उन सब से भी बचे रहेंगे। दोस्तों, यदि आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रोल बढ़ा हुआ है और आप अपने शरीर में इस कोलेस्ट्रोल लेवल को सही करना चाहते हैं, बैड कोलेस्ट्रोल को कम और अच्छे कोलेस्ट्रोल को अधिक, और वो भी संतुलित मात्रा में, तो आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए। और जब आपका कोलेस्ट्रोल सही होगा तब आपको हार्ट ब्लॉकेज, हार्ट अटैक और दिल की बीमारियों का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। यानी ये नुस्खा आपके कोलेस्ट्रोल लेवल को तो सही करेगा ही करेगा, इसके साथ में आपको दिल की बीमारियों से भी बचा कर रखेगा। आपके ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल करने का काम करेगा, आपके ब्लड प्रेशर को सही करने का काम करेगा। दोस्तों, इस नुस्खे को लेने से आपका पाचन मजबूत होगा और आप पेट के रोगों से बचे रहेंगे। कब्ज, गैस और एसिडिटी ये ठीक रहेगी। दोस्तों, इसका खून की एसिडिटी के साथ साथ पेट की एसिडिटी का भी इलाज करता है। और ये खून की एसिडिटी और पेट की एसिडिटी ही हमारे शरीर की 120 से अधिक बीमारियों का कारण बनती है। दोस्तों, यदि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है, आप कैल्शियम की कमी का इलाज करना चाहते हैं, अपने जोड़ों को, हड्डियों को मजबूत बनाना चाहते हैं, तब भी ये नुस्खा आपके लिए बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों, यदि आपके घुटनों में दर्द रहता है, जोड़ों के दर्द की समस्या, या आपको कमर में दर्द रहता है, आजकल बहुत सारी मेरी माताओं और बहनों को क्या होती है कि कमर के दर्द की प्रॉब्लम होती है, वो थोड़ा सा काम करते ही थक जाती है, उनके कमर में दर्द होता है। तो दोस्तों, उसका भी इससे बेहतर, इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता। ये अस्थमा की समस्या को दूर करेगा, आपके यूरिन इन्फेक्शन का इलाज करेगा, यूरिक एसिड को सही करने का काम करेगा, यानी आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाएगा। आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को भी बढ़ाने में बहुत अधिक कारगर है। और दोस्तों इस नुस्खे को बनाने में भी आपको महज 5 मिनट लगेंगे। अब बताते हैं कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है। उससे पहले आपको बता दूं कि आपने इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने सुबह चाय नहीं लेनी है, चाय की जगह आपने चाय के स्थान पर इस नुस्खे का सेवन करना है और आपको ये चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देगा। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको महज 4 चीजों की आवश्यकता है और ये चारों ही सामग्री आपको अपने घर पर ही मिल जाएंगी। इस नुस्खे को बनाने के लिए जो पहली सामग्री चाहिए वह चाहिए दोस्तों लहसुन। दोस्तों लहसुन दिल की बीमारियों का एक कारगर इलाज है। चाहे आपको अपने खून को सही करना हो, जोड़ों के दर्द का इलाज करना हो या दिल की बीमारियों का कारगर इलाज करना हो, डाइबिटीज को कंट्रोल में रखना हो, तो इन सब बीमारियों में लहसुन एक कारगर दवा है। लहसुन को आप घर का ayurvedic डॉक्टर भी बोल सकते हैं, जो आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाता है। दोस्तों आपने क्या करना है, सबसे पहले एक गिलास पानी लेना है। इसके साथ में दोस्तों आपने 2 से 3 कली लहसुन के लेकर उनको छीलकर उनको कूट लेना है और कूट कर उनको आपने 5 मिनट के लिए ऐसे ही रख देना है और 5 मिनट रखने के बाद ही आपने इस नुस्खे को बनाना है। अब आपने क्या करना है, अब आपने उन 2 से 3 कली जो आपने कूटी थी उनको आपने इस पानी में मिला देना है। जैसे कि ये मैंने अच्छी तरह से मिला दिया, आपने भी दोस्तों ऐसे ही मिला देना है। अब दोस्तों दूसरी आपने इसके लिए जो सामग्री लेनी है वह लेनी है हल्दी। दोस्तों हल्दी भी अपने एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुणों के लिए जानी जाती है। घाव को ठीक करती है, डाइबिटीज को कंट्रोल करती है, जोड़ों के दर्द का एक कारगर इलाज है और हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाती है। दोस्तों आपने इस नुस्खे को बनाने के लिए लेना है 1/4 चम्मच हल्दी का। आपने वो लेकर इसमें इसको मिला देना है, अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, जैसे कि ये मैं कर रहा हूँ। अब बात आती है अगली सामग्री की। दोस्तों अगली सामग्री के लिए आपने लेना है काली मिर्च का पाउडर। जैसे कि ये मेरा काली मिर्च का पाउडर है, आपने इसकी लेनी है 1 चुटकी। ये 1 चुटकी भी आपने इसमें मिला देनी है। अब जो चौथी इसमें सामग्री आपने लेनी है वो लेनी है दोस्तों दालचीनी, मसालों की रानी। आपने इसकी भी 1 चुटकी इसमें मिला देनी है और इसको अच्छी तरह से घोल लेना है और इसका सेवन आपने सुबह खाली पेट करना है। और इन लहसुन के जो दाने हैं ना आपने छीले कूटे थे, इनको भी आपने चबा चबा कर खा लेना है। दोस्तों ऐसा आप 3 दिन तक कीजिए और चौथे दिन से आपको इसका रिजल्ट दिख जाएगा। आपके शरीर की 300 बीमारियां दूर होंगी, वात पित्त और कफ से जुड़े दोष दूर हो जाएंगे। वात पित्त कफ गैस और खून से जुड़ी बीमारियों का ये एक कारगर इलाज है। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे का सेवन आज से ही शुरू कर दीजिए। लेकिन यदि आपको भविष्य में कोई सर्जरी वगैरह करानी है तब आपने इस नुस्खे का सेवन नहीं करना है, क्योंकि इस नुस्खे को लेने से आपका खून पतला हो जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाइए और अपने शरीर की बीमारियों का घर पर ही इलाज कर दीजिए। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और इसके साथ में जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।